दोस्तों, इस video में मैं आपको मज़ेदार बातें बताने वाला हूँ। पहली बात, क्या आपको पता है बिजली केसे बनती है? नहीं ना। दूसरी बात, क्या आपको पता है पहलीइलेक्ट्रिककारकब और किसने बनाई? नहीं ना। तीसरी बात, जब पक्षी वो ट्रांसमिशन लाइन के ऊपर बैठते हैं तो उसको इलेक्ट्रिक शॉक क्यों नहीं लगता? electriccurrent लगना चाहिए ना, वो नहीं लगता। जी हाँ दोस्तों, मैं हूँ suresh tank और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel tech edu safar, और मैं आज आपको इन सारे सवालों का जवाब बताने वाला हूँ। तो इस video को अंत तक जरूर देखिए और अगर आपको हमारा ये video पसंद आए तो उसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना तो भूलिएगा ही मत। दोस्तों, पहले मैं आपको electricity के बारे में बताना चाहता हूँ कि हम हर रोज़ bijli का उपयोग करते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग भौतिक घटनाओं के बारे में बहुत कम जानते हैं। bijli हमारे ग्रह पर सबसे बहुमुखी ऊर्जा स्रोत है, लेकिन हम केवल उसका 100 वर्षों तक के पर ही उस पर निर्भर रह सकते हैं। bijli एक प्रकार की ऊर्जा है जो एक स्थान पर बनती है या एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवाहित होती है। जब bijli एक जगह इकट्ठा होती है तो उसे स्टैटिक bijli यानी स्थैतिक bijli के रूप में जाना जाता है। bijli एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है तो उसे हम electriccurrent कहते हैं, और जो उसके बहने की धारा होती है उसे हम electriccurrent कहते हैं। स्टैटिक bijli आमतौर पर तब होती है जब आप चीज़ों को एक साथ रगड़ते हैं। ऐसा क्यों है कि एक गुब्बारे आपके कपड़ों के खिलाफ रगड़ने के बाद आपसे चिपक जाता है? क्या यह कालीन के पार चलने और किसी धातु को छूने से आपको झटका लगता है? यह bijli का भी एक कारण हो सकता है। जैसे ही आकाश में बारिश के बाद बादल मंडराते हैं, वे अपने चारों ओर की हवा से घिरे होते हैं। यहाँ पे आप चित्रों में देख सकते हैं, मैंने एक प्लग ले गया हुआ है और उसमें electriccurrent फ्लो होता है, वो आप देख सकते हैं। और जैसे ही वो इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो होता है तो उसका क्या रीज़न होता है, वो electriccurrent के हिसाब से चार्ज फ्लो होता है। तो जब विद्युत परिपथों में यह आवेश वो तार होता है जो वो इलेक्ट्रॉन के कारण फ्लो होता है, वो हम हर दिन यूज़ करते हैं। और आप देख रहे हैं कि हर दिन आपको द्वारा उपयोग किए जाने वाले bijli के उपकरणों चलाने में शामिल होता है, जैसे कि स्मार्टफोन है, कंप्यूटर है, वॉशिंग मशीन है, फ्लैश लाइट है और अन्य इलेक्ट्रिक डिवाइस भी आप चला सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको bijli के बारे में और अच्छे तथ्य दिखाने वाला हूँ। पहला तथ्य यह है कि bijli छियासठ lakh ninety six thousand mile per hour से यात्रा करती है। बिजली आपके दिल के काम करने के तरीके में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। वो कैसे निभाती है? तो आप देख सकते हैं कि दिल में मांसपेशियों की कोशिकाओं को आपके शरीर के माध्यम से चलने वाली बिजली का अनुबंधित किया जाता है। हम जानते हैं सब अस्पतालों में ECG Machine, electrocardiogram machine का उपयोग अस्पतालों में किया जाता है। वो कैसे करते हैं कि कोई मरीज के दिल के माध्यम से बहने वाले बिजली को मापने के लिए किया जाता है, जो हर दिन की धड़कन के साथ स्पाइक कितना जनरेट होता है वो आपको प्रदर्शित करती है। तो यहाँ पे आप ECG Machine भी देख सकते हैं कि कितना स्पाइक जनरेट होता है। अब मैं आपको बताऊंगा एक वोल्ट क्या है। तो एक वोल्ट क्या है? विद्युतीय बल की एक इकाई, उसे हम एक वोल्ट कहते हैं और वर्तमान की संभवित ताकत को मापने के लिए किया जाता है। एक टिपिकल lighting बोल्ट पैक होता है वो हंड्रेड मिली, मिलियन वोल्ट होता है और इसके बाद औसत टसर है वो 5000 वोल्ट का उत्सर्जन करती है। स्थैतिक बिजली की एक चिंगारी 3000 वोल्ट तक माप सकती है। इलेक्ट्रिक eel 500 वोल्ट या उससे भी अधिक के झटके जनरेट कर सकती है। अब मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रिक बिजली कैसे जनरेट होती है, तो उसका जवाब आपको यहीं पे मिलने वाला है कि कोयला है वो बिजली का उत्पादन के लिए दुनिया का सबसे बड़ा स्रोत है। यह कैसे काम करता है? अब देखिए, कोयले को भट्टियों में जलाया जाता है, जो मैंने यहाँ पे एक डायग्राम दिखाया हुआ है, जो पानी को उबालने के लिए होता है। उस उबलते पानी के उत्पन्न माप के से टरबाइन द्वारा एनर्जी जनरेट की जाती है और वो एनर्जी है वो ट्रांसफार्मर से जुड़ी होती है। उस ट्रांसफार्मर के हिसाब से अलग-अलग जगहों पर डिवाइड होती है। जो फोसाइल फ्यूल होता है वो बिजली का सबसे बड़ा स्रोत होता है, लेकिन उसके अलावा नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज जैसे कि हवा, पानी और सूरज भी हम बिजली जनरेट कर सकते हैं। अब आपको दूसरे प्रश्न का जवाब मिलेगा कि पहली इलेक्ट्रिक कार 1891 में अमेरिकी आविष्कार विलियम मॉरिसन द्वारा बनाई गई थी। यहाँ पे हम सब जानते हैं कि बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बिजली की खोज नहीं की, लेकिन उन्होंने साबित किया कि बिजली बिजली का एक रूप है। 18वीं शताब्दी के दौरान उसके क्रांतिकारी बिजली की छड़ के आविष्कार आविष्कार के लिए धन्यवाद दिया जाता है। बिजली को पहले से बेहतर समझने के लिए कहा, कहा गया था, वो बेंजामिन फ्रैंकलिन नाम ने साइंटिस्ट ने किया था। अब आपको यहाँ पे त्रीजे प्रश्न का सॉल्यूशन मिलेगा कि कभी आपने सोचा है कि बिजली की लाइनों पर बैठने वाले पक्षी को electric shock क्यों नहीं लगता? यदि कोई पक्षी केवल एक bijli लाइन पर बैठता है तो वह सुरक्षित है। क्यों? क्योंकि यदि कोई पक्षी अपने शरीर के किसी भी हिस्से को किसी अन्य रेखा मीन्स लाइन को छूता है तो यह एक सर्किट, पूरा सर्किट कंप्लीट हो जाता है। उसके हिसाब से उसे electric shock लगता है। तो मैंने आपको बताया था कि electric shock कैसे लगता है, तो पक्षियों को इस तरह से electric shock लगता है।